हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK DEKHO BY DK में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम आपको आजकल इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं कि जिन स्कूल्स का रजिस्ट्रेशन एनएसपी पोर्टल पर नहीं हुआ है, उनकी केवाईसी की प्रक्रिया मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। सबसे पहले मैंने आपको सिखाया कि eKYC form जो है कैसे जनरेट करते हैं एनएसपी के पोर्टल पर जाकर। फिर मैंने आपको दूसरी वीडियो में सिखाया कि अटेस्टेड kycform को हम कैसे अपलोड करते हैं एनएसपी पोर्टल पर। यानी कि आपको दो वीडियो में मैंने प्रक्रिया समझाई कि eKYC कैसे होती है हमारे स्कूल्स की एनएसपी पोर्टल पर, जिनका रजिस्ट्रेशन पहले कभी नहीं हुआ था। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि जैसे ही हमारे नोडल ऑफिसर ने अटेस्टेड kycform को अपलोड कर दिया, अब उसको हेड टीचर जो है, जिसको हमने कहा HOI, head of institute, उसे कैसे Approve करेगा। तो आज की वीडियो में सिखाएंगे आपको कि अपलोडेड INO द्वारा kycform को Approve कैसे करेंगे HOI, यानी हेड ऑफ इंस्टीट्यूट, यानी हेड टीचर उसको Approve कैसे करेंगे। कभी-कभी क्या है कि बहुत से स्कूलों में हेड टीचर यानी कि HOI और INO एक ही होते हैं, तो तब भी हमें प्रक्रिया करनी होती है। या कभी-कभी कुछ स्कूलों में जो है नोडल ऑफिसर अलग होता है, यानी कि INO अलग होते हैं और HOI यानी हेड ऑफ इंस्टीट्यूट अलग होते हैं, तब भी ये प्रक्रिया हमें करनी पड़ती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे हमें हमारे HOI उस केवाईसी को Approve करेंगे। तो हम चलते हैं यहाँ गूगल को ढूंढ लेते हैं। ये गूगल का आइकन हो गया है। यहाँ हमें सर्च, अ, टाइप करना पड़ेगा नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, ये हमने कर दिया है। यहाँ करने के बाद फिर आप देखिए जो है यहाँ लिखा हुआ है नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, यहाँ टच कर देंगे। यहाँ टच करने के बाद फिर देखिए यहाँ जो है आपको यहाँ जो है मिलेगा इंस्टीट्यूट कॉर्नर। देखिए यहाँ मिल गया है इंस्टीट्यूट कॉर्नर। हमने पिछली दो वीडियो भी इसी बनाई थी फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर। आज भी हम तीसरी वीडियो Approve करने वाली HOI के द्वारा, उसको भी यहीं से हम क्लिक करेंगे फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ डाल देंगे हम उस स्कूल का डाइस कोड। ठीक है, यहाँ डाइस कोड डाल देंगे। ये मैंने डाल दिया है you dice code, और ये कैप्चा जो है हमें यहाँ डाल देना है। अब ये पठनीय है, अगर ये पठनीय ना हो तो यहाँ आप क्लिक कर सकते हैं जहाँ एरो जो है ये आपस में मिले हुए हैं। चलिए मैं इस कैप्चा को यहाँ डाल देता हूँ। ये मैंने डाल दिया कैप्चा भी यहाँ जैसे था वैसे डाल दिया है। और हम इस तरफ चलते हैं। यहाँ देखो यहाँ लिखा हुआ है सबमिट, यहाँ क्या लिखा हुआ है सबमिट, तो यहाँ क्लिक कर देंगे।
यहाँ क्लिक करने के बाद देखो नीचे जाएंगे यहाँ और देखो यहाँ सब चीज़ हमारी खुलकर देखो आ जाती है। यहाँ स्कूल का डाइस कोड है, ये हमारा KYC registration form ID है और डेट ऑफ सबमिशन है, हमने किस तारीख को इसको, अ, सबमिशन किया था। फिर यहाँ देखें, यहाँ स्कूल का नाम है, यहाँ हमारे इंस्टीट्यूट नोडल ऑफिसर का नाम है, ये नोडल ऑफिसर का पद है स्कूल में क्या है। फिर आप यहाँ देख KYC form status, KYC form submitted and attested copy uploaded, upload कर दी गई है बाय INO, ठीक है, but not approved by head, यानी हेड ने इसको अप्रूव नहीं किया है। इसलिए मैं तीसरी वीडियो आपके सामने लेकर आया हूं कि अब उस KYC Uploaded form को हमारे HOD यानी कि हेड ऑफ इंस्टीट्यूट यानी कि HOI Approve करेंगे। चलिए यहाँ आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ देखो क्या लिखा हुआ है, HOI to approve attested KYC form. HOI का मतलब है head institute, head of institute, यानी कि इंस्टीट्यूट के हेड कौन है, ठीक है, वो इसको अप्रूव करेंगे। तो यहाँ हम अप्रूव वाले पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ, यहाँ क्लिक करेंगे तो एक OTP हमारे हेड के रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पर चला जाएगा। वो OTP हम ले लेंगे और यहाँ डाल देंगे, ठीक है। तो चलिए हम उस OTP को ले लेते हैं जो हमारे HOI के मोबाइल नंबर पर गया। देखिए हमने OTP ले लिया है, चलिए मैं OTP डाल देता हूँ। ये हमने OTP डाल दिया है और थोड़ा इस तरफ चलेंगे हम यहाँ और देखो यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ देख लीजिए कंफर्म OTP, यहाँ देख लीजिए यहाँ लिखा हुआ है कंफर्म OTP, तो हम यहाँ क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने पर देखिए हमारे जो हमने फॉर्म भरा था या अपलोड किया था उसकी पूरी डिटेल देखो यहाँ खुलकर आ जाती है। यहाँ KYC registration form का नंबर है, you dice code है, इंस्टीट्यूट हेड है, इंस्टीट्यूट का नेम है, इंस्टीट्यूट का एड्रेस है, इंस्टीट्यूट स्टेट है, इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट है, ये बोर्ड का नाम है, कितनी छात्र संख्या वो है, ठीक है। यहाँ आपके यहाँ विवरण है आपके हेड का, ये सारा विवरण यहाँ है। चलिए हम सबसे नीचे पहुँच जाते हैं और यहाँ देख लीजिए व्यू अटेस्टेड KYC form, और यहाँ क्लिक कर देंगे तो हमारा अटेस्टेड फॉर्म निकल कर आ जाएगा। यहाँ इस चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, यहाँ टच कर देना है, ये राइट का निशान हो गया है। I have viewed the uploaded KYC form and declare that this is the scan copy of KYC form attested by me. Photocopy of the attested registration form has been kept in school institute record file. देखो यहाँ लिखा हुआ है अप्रूव, यहाँ अप्रूव पे क्लिक करना है। हेड इसको अप्रूव कर देगा जो फॉर्म KYC का हमारे INO institute nodal officer ने अपलोडेड किया था। अब उसको हमारे HOI head of institute approve करेंगे। यहाँ क्लिक कर देंगे, यहाँ click are you sure to approve KYC form, यहाँ क्लिक कर देंगे। और देखिए यहाँ लिखा आ गया है, यहाँ देख लीजिए स्पष्ट लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा दूं, ये देख लीजिए यहाँ KYC form successfully approved, KYC form successfully approved. देखो यहाँ लिखा हुआ है KYC form successfully approved. अब आपको जिले पर जाकर कुछ भी काम नहीं करना है, खाली अपनी बायोमेट्रिक करानी है। जिन स्कूल्स का रजिस्ट्रेशन पहले नहीं हुआ था उनकी ये प्रक्रिया मैंने तीन वीडियो में आपको समझाई और आपको बताया कि आपको क्या क्या करना होगा, कैसे कैसे आपको फॉर्म जनरेट करेंगे, फिर उसे हम साइन मोहर करके अपलोड करेंगे, फिर उसको हमारे हेड जो है अप्रूव करेंगे और तब जाकर आपका ये KYC form successfully approved हो जाएगा एनएसपी के पोर्टल पर। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।